paneer ka paratha बनाते हैं आज की रेसिपी में। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, हेल्थ की दृष्टि से भी बहुत अच्छा है, बनाना बहुत ही आसान है। सबसे पहले एक बाउल में 200 ग्राम पनीर को क्रश करके डालेंगे। यहाँ पे मैंने पनीर घर से का बनाया हुआ है। एक कटा प्याज, चार से पाँच हरी मिर्च काट कर डालें। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। धनिया पत्ता, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा जवाइन डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। नमक स्वादानुसार भी डाल लें। अब अच्छे से इस फिलिंग को मिक्स करेंगे। जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब साइड रख के मुलायम आटा गूँथ लेंगे। फिलिंग रेडी है। आटा को गूँथने के बाद हम लोग लोई को गोल गोल कर लेंगे। उसके बाद आटा लगाकर हम लोग उंगली की सहायता से होल करेंगे। होल करने के बाद जो फिलिंग हम लोग बनाए थे उसे डेढ़ चम्मच के लगभग भरेंगे। उसके बाद दबा दबा के उसे अच्छे से गोल करेंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से हम लोग गोल करेंगे। उसके बाद फिर से आटा लगाकर इसे हम लोग बेल लेंगे। paneer ka paratha खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और हेल्थ की दृष्टि से भी बहुत अच्छा है। तवा गरम करने के लिए चढ़ा दिए हैं। अब हम लोग फिलिंग को भर के देखिए, ये ऐसे बेल बेल लिए हैं हम लोग। अब तवा पे रख के अब हम लोग उलट पलट करते हुए सेक लेंगे। तवा पर रखें, अब कुछ सेकेंड के बाद हम लोग इसे पलट लेंगे। तीस सेकेंड के बाद पलट लिए, देखिए ये आधा पक गया है। अब हम लोग यहाँ पे तेल लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से तेल लगा लें। उसके बाद पलट कर दूसरे साइड से भी हम लोग तेल लगा लेंगे। ये बनने में, तवा पे सेकने में एक से डेढ़ मिनट का समय लगेगा और ये बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। दोनों तरफ से हम लोग तेल लगा के उलट पलट करते हुए बादामी रंग का होने तक पकाएंगे। आँच को मीडियम ही कर रखें। ये देखिए एक साइड से पक गया है, दूसरे साइड को से चेक कर लीजिए पका है इतना कि नहीं। ये देखिए दोनों साइड से पक गया है, ये बिल्कुल रेडी हो गया है। आप अपने मनपसंद डिश के साथ इसे सर्व करें। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, बनाना बहुत आसान है। Thanks for watching.